नमस्कार, मैं हूं नव्या। ये बात करते हैं बॉलीवुड की। Adipurush के प्रोड्यूसर्स ने तिरुपति में एक भव्य इवेंट का आयोजन किया। इस फिल्म में कृति सानन और prabhas की अहम भूमिका है। वहीं फिल्म का डायरेक्शन omraut ने किया। Adipurush का भव्य ट्रेलर लॉन्च का इवेंट ट्यूसडे को तिरुपति में आयोजित किया गया। खबर है कि प्रोड्यूसर्स ने इस इवेंट के लिए ढाई करोड़ रुपए की राशि खर्च करने का निर्णय लिया। इसमें से 50 लाख सिर्फ पटाखों पर खर्च किए गए। फिल्म Adipurush 2023 की मोस्ट अवेटेड फिल्मों में से एक है। इस फिल्म में जहां prabhas प्रभु श्री राम की भूमिका में है, वहीं कृति सानन माता सीता की भूमिका में है। सैफ अली खान ने लंकेश की भूमिका निभाई है। अब से कुछ ही समय बाद ये इवेंट शुरू होने वाला है। इसके पहले खबर आई थी कि Adipurush की टीम ने इस भव्य इवेंट के लिए काफी पैसे खर्च किए। जहां एक और पूरी कास्ट और क्रू तिरुपति पहुंच चुकी है। Adipurush को काफी भव्य स्तर पर शूट किया गया। वहीं इस इवेंट को आयोजित करने के लिए निर्माताओं ने ढाई करोड़ रुपए खर्च किए। ये कार्यक्रम तिरुपति श्री वेंकटेश्वरा यूनिवर्सिटी स्टेडियम में हो रहा है। खबर है कि इसमें निर्माताओं ने 50 लाख रुपए सिर्फ पटाखों पर ही खर्च कर दिए। फिल्म Adipurush की रिलीज से पहले prabhas को भगवान तिरुपति के दर्शन करते हुए भी देखा गया। कार्यक्रम के दौरान फिल्म में भगवान राम और रावण के युद्ध को भी दिखाया गया। तिरुपति में फिल्म Adipurush की प्री रिलीज इवेंट को बहुत ही लार्ज स्केल पर आयोजित किया गया। इससे prabhas की लोकप्रियता का भी अंदाजा लगाया जा सकता है। लेकिन फैंस ये सुन के काफी शॉक्ड हैं कि पटाखों पर ही 50 लाख खर्च कर दिए गए। आपका इस पे क्या कहना है कमेंट में जरूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।